लोकसभा चुनाव में अब महज कुछ ही दिन बचे हैं, जिसको लेकर तमाम पार्टियां अपनी तैयारियों में जुट गई है। जहां एक तरफ एनडीए अपनी तैयारियों में जुटी हुई है, वहीं एनडीए को हराने के लिए नीतीश कुमार भी विपक्षी एकता की मुहिम में जुट गए हैं। अगली बैठक मुंबई में होने वाली है। लेकिन इधर लोकसभा चुनाव 2024 के पहले लगातार सीटों को लेकर सर्वे जारी हो रहा है। बिहार की बात करें तो यहाँ लोकसभा की 40 सीटें हैं। बिहार में महागठबंधन की सरकार बनने के बाद इस बार सीटों पर कितना असर पड़ेगा यह देखने वाली बात होगी। लेकिन लेटेस्ट सर्वे में बड़ा खुलासा हुआ है। India Today C voter के सर्वे से देश के मिजाज समझें तो इससे यही लगता है कि यहाँ सीटें बिल्कुल पलट गई है। एनडीए को बड़ा झटका लगा है। दरअसल सर्वे में बिहार में सीटें पलट गई हैं। 2019 में जिस एनडीए को उनचालीस सीट आई थी, इस बार उसकी सीट कम होती दिख रही है। यहाँ बता दें कि उस समय नीतीश कुमार एनडीए के साथ थे। India Today C voter में जो सीटों का आंकड़ा आया है उसकी माने तो इंडिया गठबंधन के खाते में 26 और एनडीए के खाते में 14 सीट जा रही है। यानी 2019 को लेकर आंकड़ा देखा जाए तो पूरा मामला पलटा हुआ नजर आ रहा है। अब ऐसे में लोगों का कहना है कि बिहार में नीतीश और तेजस्वी यादव की जोड़ी खूब पसंद की जा रही है। इसी का नतीजा है कि इस बार बिहार में बीजेपी कमज़ोर पड़ती दिख रही है। बता दें कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आरजेडी के साथ जाकर महागठबंधन की सरकार बना चुके हैं। महागठबंधन की सरकार को एक साल हो चुके हैं। नीतीश और तेजस्वी एक साथ काम कर रहे हैं। ऐसे में सर्वे के आंकड़ों को देखकर सवाल उठ रहे हैं कि क्या नीतीश और तेजस्वी के एक साथ आने पर इनकी जोड़ी को जनता पसंद तो नहीं करने लगी है। अगर ऐसा होता है तो फिर बीजेपी के लिए मुश्किल हो जाएगी और काफ़ी नुकसान भी होगा। हालांकि लोगों का कहना है कि जोड़ी पसंद की जा रही है, इसमें कोई शक नहीं है। बता दें कि बिहार, महाराष्ट्र ऐसे राज्य हैं जहां का चुनाव इस बार दिलचस्प होने वाला है। बिहार में 2019 में आई सीटों की बात करें तो अभी अकेले बीजेपी के पास 17 सीटें हैं, जेडीयू के पास 16, एलजेपी के पास 6 और कांग्रेस के पास एक सीट है। इस बार सीएम नीतीश एनडीए से अलग हैं। इस बार नीतीश कुमार एनडीए के खिलाफ हैं। एनडीए को हराने के लिए, देश की राजनीति से बाहर करने के लिए वो लगातार प्रयास भी कर रहे हैं। विपक्षी एकता की लगातार बैठक भी कर रहे हैं। वो महागठबंधन के संयोजक के रूप में काम कर रहे हैं, जिससे नीतीश कुमार ऐसा ठान लिए हैं कि एनडीए को सिर्फ बिहार से ही नहीं बल्कि देश से हटाना है। अब ऐसे में जो India Today C voter का सर्वे आया है यह भी चौंकाने वाला है। India Today C voter के सर्वे की माने तो नीतीश कुमार का मैजिक चलने वाला है, मोदी का मैजिक बिहार से गायब होने वाला है। हालांकि क्या कुछ होगा वो तो परिणाम आने के बाद ही पता चलेगा। आगे की अपडेट के लिए बने रहें Media Darshan के साथ। अगर ये खबर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये खबर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।